नमामि रामं रघुवंशनाथम। इसे कहते हैं न्याय, इसे कहते हैं प्रजावत्सल। योगी आदित्यनाथ प्रजा के हितों के प्रति कैसे समर्पित हैं। परिवारवाद का विरोध आखिर क्यों किया जाता है? परिवारवाद का विरोध करने का मुख्य कारण है कि परिवारवाद से आया हुआ मुख्यमंत्री अपने परिवार के प्रति ही रात दिन सोचते रहेगा। जहां योगी आदित्यनाथ ने योग धर्म को अपनाया है, योगी के धर्म को अपनाया है, अपने पिता के संस्कार में भी नहीं गए। बहन फूल बेचती है, माँ गिड़गिड़ाती है, बेटा आ जाता, लेकिन योगी ने तो माया तोड़ रखी है। एक फोन आया योगी आदित्यनाथ के कार्यालय में। वो फोन था एक महिला का, नाम था संगीता सोलंकी, जिनका चुनाव तो हो चुका था, कॉलेज में योगदान देने की चिट्ठी भी मिल गई थी, लेकिन वहाँ के प्राचार्य और प्रबंधन के मन में क्या आया, टाल मटौल की नीति अपनाई जाती है। और टाल मटौल की नीति तभी अपनाई जाती है जब उनके मन में कुछ है, यानी कुछ पैसा दो। घूस के लिए ही ये सारे काम किए जाते हैं। खा काश सरकार इस बात पर ध्यान देती कि सरकारी कार्यालयों में पेपर छिपा करके कैसे बड़े बड़े बाबू गरीब जनता से, छोटे अधिकारियों से, कर्मचारियों से पैसा ऐंठते हैं, दूसरे विभाग के लोगों से पैसा ऐंठते हैं। पैसा ऐंठने का एक मेन धंधा यही है कि उसके पेपर की छिपा लो, उसके पेपर का कोई जवाब मत दो। वो आदमी तड़पता हुआ आएगा और कहेगा कि हमारा काम कर दो, हमें विलंब को प्राप्त कर रहे हैं हम। और जब ऐसी बात कहेगा तो उससे पैसा लो। वो मजबूर होकर पैसा देगा, कर्जा लेके, खून बेच के, गाय बेच के। हालात ऐसे ही कुछ बना दिए गए थे संगीता सोलंकी के साथ। मुख्यमंत्री कार्यालय को उन्होंने फोन लगाया, आप बीती उन्होंने अफसरों को बताई और अफसर मुख्यमंत्री से उनकी बात कराए। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने तुरंत कार्रवाई करते हुए कहा कि उनके प्राचार्य को फोन लगा करके बोलो कि क्या बात है, अगर ये बात सही है तो जल्द से जल्द नौकरी दे, वरना विभागीय कार्रवाई प्रारंभ कर दी जाएगी। और उस लड़की को नौकरी दो घंटे के भीतर मिल गई। ये त्वरित न्याय ईमानदारी का तगाजा है, वरना न्यायालय में केस जाता, बरसों बरस अटका रहता और इसी का फायदा तो उठाते हैं भ्रष्टाचारी। विभिन्न विभागों में ये भ्रष्टाचारी फैले हुए हैं और वहाँ पर पेपर को रोक करके ये गेम खेलते हैं। संगीता सोलंकी नौकरी प्राप्त कर ली और मुख्यमंत्री को धन्यवाद बोला, लेकिन ये धन्यवाद बोलने से और नौकरी लेने से सबसे बड़ी बात है पर्दे के पीछे की कहानी। पर्दे के पीछे की कहानी हम लोगों को समझनी होगी कि एक फिल्म बनी थी जिसमें अपने डेड बॉडी के बेटे के सर्टिफिकेट को लेने के लिए एक बूढ़े को कई टेबल पर घूस देना पड़ा। जिंदगी कितनी कठिन कर देते हैं ये भ्रष्टाचारी, पेपर को अपने ऊपर दबा करके। और ये कार्यालयों का गेम है, ये कार्यालय में होता है। बड़े साहब कहेंगे हमको पता नहीं है, छोटे किरानी कहेंगे पेपर देखेंगे, उनको पता सब कुछ है, ये पेपर देख भी लिए हैं, लेकिन घूसखोरी की जो परंपरा है, घूसखोरी की जो के जो रास्ते हैं वो ऐसे ही जाते हैं और वो जाते हैं रास्ते, पेपर को डिले करो, काम मत करो, प्रजा का, कर्मचारियों का, अधिकारियों का काम मत करो, वो अपने आएंगे तड़प करके और पैसा देंगे। इस तरह से कार्यालयों में भ्रष्टाचार की खेती होती है। लेकिन योगी आदित्यनाथ को इस पर ध्यान देना होगा कि हमारे बोलने से पहले कार्य हो, कार्य संस्कृति ईमानदारी का डेवलप हो, डर से नहीं, स्वभाव से। एक नेचुरल जस्टिस का प्रोविज़न होना चाहिए कि जब आपके पास पेपर आया तो आपने पेपर रोका क्यों, जब आपको ज्वाइनिंग देनी थी संगीता सोलंकी की तो आपने क्यों नहीं दी। इस पर भी डिपार्टमेंटल इंक्वायरी को इंस्टीट्यूट कर देना चाहिए था और इसकी इंक्वायरी होनी चाहिए थी, वरना ये भ्रष्टाचारी, ये घूसखोर हमेशा इस प्रकार का माहौल बना करके जनता को परेशान करते रहेंगे। हमें उम्मीद है कि योगी आदित्यनाथ इस बात को सुनेंगे, अगर सुन सकें कभी तो, तो वो फोन की नौबत क्यों आएगी, वो अधिकारी क्यों नहीं काम किया, इसकी विभागीय जांच जरूर की जाए और उसके अनुसार उसको सजा दी जाए। धन्यवाद।